तो चलिएगा दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel CGPSC ADDA में। मेरा नाम अजीत कुमार दास है। दोस्तों, वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है क्योंकि टाइटल में ही आपने पढ़ लिया होगा कि CGPSC ने छात्रों का बाजा बजा दिया है। क्या है पूरा मसला, काफ़ी डिटेल में मैं बताऊंगा। प्लस कल के डेट में देखिएगा विश्व भूषण हरिचंदन सर जो है हमारे प्रदेश के नए जो है राज्यपाल बनने वाले हैं। सबसे पहले उनको बहुत बहुत बधाइयाँ। अब इनकी नियुक्ति के पश्चात देखिएगा बहुत से कयास लगाए जा रहे हैं कि जो 76% आरक्षण संशोधन विधेयक है जो इतने दिन से पेंडिंग पड़ा था राजभवन में, अब उस पर सिग्नेचर हो जाएंगे। अब समस्त जो रुकी हुई प्रक्रियाएं हैं बहुत जल्द आगे बढ़ेंगी। लंगर के भाव में यहाँ पे भर्तियाँ वगैरह जारी होंगी, चाहे देखिएगा वो CGPSC के हो या व्यापम के हो। तो क्या है पूरा मसला, समस्त चीज़ों पर काफ़ी डिटेल में हम चर्चाएं करेंगे, तो आप इस वीडियो पर लास्ट तक ज़रूर बने रहिए, तभी आप चीज़ों को समझ पाएंगे। अब चलेगा दोस्तों, कल का जो पेपर हुआ है CGPSC राज्य सेवा परीक्षा 2022 प्रीलिम्स एग्जाम, इस पर चर्चाएं करते हैं। दरअसल देखिए, कल शाम के वीडियो के माध्यम से मैंने ये चीज़ तो क्लियर कर दिया था कि देखिए जो पेपर दिख रहा है ये ओवरऑल कहे तो प्रथम दृष्टया थोड़ा टफ ही दिख रहा है, ईजी पेपर नहीं है। अब देखिए पेपर के टफनेस और ईजीनेस का एनालिसिस किस आधार पर होता है, दोनों पेपर्स के आधार पर। सिर्फ एक पहला पेपर देख के आप ये नहीं कह सकते कि ओवरऑल पेपर एवरेज था, ईजी था, टफ था, ऐसा नहीं, दोनों पेपर देखना पड़ता है। अब देखिएगा पहला पेपर देखें तो बहुत लोगों को इजी लगेगा, बहुत लोगों को मॉडरेट लगेगा, बहुत लोगों को टफ लगेगा, लेकिन ओवरऑल कहें तो अच्छा खासा टफ पेपर ही था ये। फिर भी देखिए थोड़ा बहुत बनाया जा सकता था एज़ कंपेयर टू प्रीवियस, इस बार थोड़ा सा ठीक था लेकिन फिर भी टफ पेपर था। चलिए इसको आपने बना लिया, लेकिन सेकंड पेपर जो है इस बार सेकंड पेपर नहीं छात्रों का बाजा बजा दिया है। दरअसल देखिएगा दोस्तों, सेकंड पेपर में जो लैंग्वेज वाला पोर्शन है उसको छोड़ दें तो बाकी पूरा यहाँ पे रीजनिंग और मैथ्स वाला पार्ट अपने आप में बहुत टफ था। टफ में इस सेंस में कहूँगा कि देखिए क्वेश्चंस बहुत ज़्यादा लेंदी थे, उन प्रश्नों को देखिए इतने कम समय में सॉल्व कर पाना और देखिएगा क्वालिफाइंग मार्क्स निकाल पाना बहुत ज़्यादा मुश्किल हो गया छात्रों के लिए। तो देखिएगा जो छात्र पेपर वन में अच्छे रहे हैं उनका पेपर टू बिगड़ गया है। स्पेशली यहाँ पे बात करूँ देखिएगा इंजीनियरिंग और नॉन इंजीनियरिंग बैकग्राउंड वाले छात्रों की, तो इवन देखिएगा इंजीनियरिंग वाले जो छात्र हैं जिनका मैथ्स बहुत ज़्यादा स्ट्रांग होता है वो भी इस बार फंस गए हैं। तो देखिएगा जिनका पेपर वन अच्छा गया है उनका पेपर टू ठीक नहीं गया है, और जिनका पेपर टू अच्छा गया उनका पेपर वन अच्छा नहीं गया है। अब पेपर टू में तो आपको क्वालिफाई करना ही पड़ेगा, तभी आपने पेपर वन में जो मेहनत की है वो रंग लगेगी, अदरवाइज कोई मतलब ही नहीं है। तो इसके लिए देखिएगा ओवरऑल मैं आपको कह सकता हूँ, देखिए मैंने अपना पर्सनल जो एनालिसिस किया है उसके आधार पर जो मुझे लगता है वो मैं आपको बता रहा हूँ। देखिएगा जनरल ओवरऑल मैं बता रहा हूँ, मुझे जहाँ तक लगता है 55 से 60 तक जो है आपका कट ऑफ जाना चाहिए। यानी कि देखिए यदि इस रेंज में अगर आप हैं तो अपने आप को सेफ मान के आप मेंस की तैयारी कर सकते हैं। हालांकि मैं क्लियर कर दूं, देखिएगा अभी तक आरक्षण रोस्टर हमारे प्रदेश में कोई भी क्लियर नहीं हुआ है, तो इसके लिए देखिए अभी कुछ कहा नहीं जा सकता। फिर भी जो 50% वाला आरक्षण रोस्टर मैं उम्मीद कर रहा हूँ आगे चलकर लागू होगा, उसके आधार पर मैं आपको बता रहा हूँ कि जनरल वाले ओवरऑल 55 से 60 अगर आप लोग स्कोर कर रहे हैं, यानी कितने प्रश्न यदि आपके सही हैं तो आप लोग कुछ उम्मीद लगा सकते हैं। ओबीसी वाले ओवरऑल देखिएगा 53 टू 57 अगर आ रहे हैं आपके प्रश्न सही तो आप लोग कुछ उम्मीद कर सकते हैं।
एससी वाले देखिएगा 42 टू 47 प्रश्न यदि सही कर रहे हैं पेपर वन में तो आप लोग कुछ उम्मीद लगा सकते हैं। जबकि देखिएगा एसटी वाले 39 टू 44 अगर आप लोगों के प्रश्न सही हो रहे हैं तो आप लोग उम्मीद लगा के मेंस की तैयारी कर सकते हैं। बाकी देखिएगा थोड़ा बहुत वेट करना है यहाँ पे माननीय सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर का, जो कि आगे चलकर आने वाला है, उसके बाद शायद चीज़ें क्लियर होंगी। क्योंकि देखिएगा जब तक प्रॉपर रोस्टर नहीं आता, यहाँ पे एग्जैक्ट जो है कट ऑफ का अनुमान लगा पाना संभव ही नहीं है, इसलिए थोड़ा सा वेट करना पड़ेगा। बाकी देखिएगा दोस्तों कल के डेट में जो हमारे प्रदेश के नए राज्यपाल साहब बन रहे हैं उन पर जो है थोड़ी डिटेलिंग कर रहे थे, क्योंकि देखिएगा कल ही के कल जब पेपर दे रहे थे तभी ये अपडेट निकल कर आई। कुछ छात्रों ने मुझे वहाँ पे बताया था, हालांकि ध्यान में नहीं था मुझे। अब देखिएगा विश्वभूषण हरिचंदन जी जो है हमारे प्रदेश के नए राज्यपाल बनने वाले हैं। इनके थोड़ा डिटेल्स मैं बता देता हूँ। सबसे पहले देखिएगा ये हमारे पड़ोसी राज्य यानी कि उड़ीसा से बिलोंग करते हैं। वहाँ पे देखिएगा पूर्व उड़ीसा के भाजपा प्रदेश अध्यक्ष भी रह चुके हैं, यानी कि अच्छे बड़े पोस्ट में रहे हैं। सेकेंडली देखिएगा इसके पश्चात वर्तमान में यानी कि हमारे सीजी के राज्यपाल बनने से पहले ये आंध्र प्रदेश के भी राज्यपाल रह चुके हैं। तो देखिएगा इनका ये थोड़ा सा बायोग्राफी है। कल के डेट में जितने भी पेपर्स आगे होंगे व्यापम के और सीजीपीएससी के, उसमें ये पूछा जा सकता है, तो थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। बाकी देखिएगा दोस्तों इनके आने के पश्चात कुछ कयास ऐसे भी लगा जा रहे हैं कि जो 76% आरक्षण संशोधन विधेयक जो इतने दिन से पेंडिंग पड़ा हुआ था राजभवन में, उस पर सिग्नेचर हो जाएगा। तो देखिएगा इस पर मैं आपको बता देता हूँ, एक चीज़ आप लोग मान के चलिए, यदि नए राज्यपाल साहब इस पर सिग्नेचर कर भी देते हैं और देखिएगा ये यदि हमारे प्रदेश में कानून के रूप में लागू हो भी जाता है तो कुछ ही दिनों में देखिएगा कई पिटिशंस फाइल हो जाएंगे माननीय बिलासपुर हाईकोर्ट में और इस पर्टिकुलर कानून पर स्टे लग जाएगा। तो इसके लिए देखिए अब इस पूरे मुद्दे पर यानी जो आरक्षण वाला मुद्दा है इस पर फाइनल निष्कर्ष जो है आपको माननीय सुप्रीम कोर्ट के जो भी डिसीजन वगैरह आएंगे उसके बाद ही मिलने वाला है, उसके पहले नहीं मिलेगा। इसके लिए मैं आपको बार बार कह रहा हूँ इधर उधर डाइवर्ट होने की ज़रूरत नहीं है। अब 22 से 23 मार्च का वेट करिए, तभी आपको कुछ निष्कर्ष मिल सकता है, उसके पहले कोई भी संभावनाएं नहीं है। बाकी इसी मुद्दे से देखिएगा जो एक नए कयास लगाए जा रहे हैं छात्रों के द्वारा कि जो नए राज्यपाल साहब आए हैं ये 76% आरक्षण संशोधन विधेयक पर सिग्नेचर कर देंगे और इसके पश्चात थोक के भाव में भर्ती आएंगी सीजीपीएससी व्यापम की। तो देखिएगा जो आरक्षण वाला विवाद है इससे आपकी भर्तियां अब प्रभावित नहीं होने वाली, क्योंकि देखिएगा ये सब मसला तो चलता रहेगा, लेकिन शासन चाहे तो आपकी देखिएगा भर्ती नोटिफिकेशन वगैरह जारी कर सकती है, प्लस एग्जाम भी ले सकती है। तो इसलिए देखिएगा ये सब मुद्दों से आपकी भर्तियां प्रभावित नहीं होंगी। अब भर्तियां देखिएगा वैसे भी थोक के भाव में आनी ही है, चाहे वो व्यापम के हो या सीजीपीएससी की हो। तो इसलिए मैं आपको बार बार ये कह रहा हूँ ये सब पचड़ों में ज़्यादा मत पड़िए, आप लोग सिर्फ भर्तियों का ध्यान रखिए क्योंकि भर्तियाँ आएंगी और आप लोग के पास समय कम पड़ जाएगा। मैं बार बार ये कह रहा हूँ देखिएगा कल जो भी हुआ अच्छा गया बुरा गया आपका पेपर, वो सब में अब ज़्यादा सोचने का कोई मतलब नहीं है, क्योंकि देखिएगा जो होना था वो हो गया है। पास्ट पर ज़्यादा हमको सोचना नहीं चाहिए। अब प्रेजेंट पर देखिए, प्रेजेंट में आपके हाथ में व्यापम की बहुत सी भर्तियाँ हैं और सीजीपीएससी की भी भर्तियाँ हैं, तो उन पर फोकस करिए और देखिएगा उनके लिए बेटर में तैयारी करिए। जो गलतियाँ कल किए हैं उन पर देखिएगा सुधार करिए, उस पर काम करिए और आगे जो भी एग्जाम्स होंगे उस पर देखिएगा अच्छा परफॉर्म करके अपने लिए पोस्ट जरूर सुनिश्चित कर लीजिएगा। मेरा आप लोग को सिर्फ यहाँ पे इतना ही सुझाव रहेगा। बाकी देखिएगा दोस्तों आगे जो भी अपडेट्स वगैरह आएंगे उसके संबंध में आपको सूचनाएं दूंगा। उम्मीद है आज शाम तक या कल तक देखिएगा CGPSC का भी जो ऑफिशियल मॉडल उत्तर है वो भी आ जाएगा, वो भी मैं आपको साझा करूंगा। और उसके पश्चात पुनः जो है कितना मार्क्स किसका कैसा जा रहा है सब चर्चाएं वगैरह करेंगे। बाकी आप लोग से भी रिक्वेस्ट रहेगा कि आप लोग के क्या-क्या मार्क्स आ रहे हैं मुझे देखिएगा कमेंट बॉक्स में बताइए, क्योंकि कल के डेट में देखिए मेरा जो एक्सपेक्टेड आंसर वगैरह सब कुछ मैंने हमारे TELEGRAM ग्रुप में ऑलरेडी शेयर कर दिया है, अभी तक नहीं देखा है तो जाके चेकआउट भी कर लो। तो दोस्तों इस वीडियो के माध्यम से मुख्य रूप से ये सब जानकारी मैं आप लोग के साथ साझा करना चाहता था। बाकी अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर लीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और इस वीडियो को अधिक से अधिक साथियों के बीच में शेयर भी कर दीजिएगा ताकि उनको भी हेल्प हो सके। Thank you so much.